लौहा जब तक गर्म रहता है तब तक लाल रहता है और जब ठंडा पड़ जाता है तो उसका रंग काला हो जाता है। सत्पुरुषों के सत्संग से मनुष्य उज्जवल रहते हैं, परंतु अकेले पड़ जाने पर मलिनाना आ जाती है। तोता वैसे तो रहता रहता हूँ, पर जब बिल्ली उसे पकड़ लेती है तो सीता राम भूलकर ते हैं करने लगता है। बकवादी मनुष्य रोज रोज बहुत ज्ञान विज्ञान की बातें करते हैं, पर जब परीक्षा का समय आता है तो अपनी बुरी आदतों को ही प्रकट करते हैं। महापुरुषों की तपस्या, स्वार्थ त्यागी का कष्ट सहन, साहसी का आत्म विसर्जन, योगी का योग बल, ज्ञानी का ज्ञान संचार और संतों की शुद्धि साधुता आध्यात्मिक बल का निर्भर है। मूल प्रकृति युद्धात्मा के अधीन है, वहीं आध प्रकृति असंभव को भी संभव कर दिखाती है। मैंक को वाचालता तथा पंगु को पर्वत चढ़ने को शक्ति देती है। समस्त जगत इसी शक्ति से निर्मित हुआ है। तुम्हें अपने मन को सदा कार्य में लगाए रखना होगा, इसे बेकार न रहने दो। जीवन को गंभीरता के साथ बिताओ। तुम्हारे सामने आत्मोन्नति का महान कार्य है और पास में समय थोड़ा है। यदि अपने को सावधानी के साथ भटकने दोगे तो तुम्हें शोक करना होगा और इससे भी बुरी स्थिति को प्राप्त होगे।